Hello friends, welcome to food hub. आज हम बनाएंगे इंस्टेंट mirchi ka achar. ये बहुत ही टेस्टी बनता है और बहुत जल्दी बन जाता है। तो चलिए शुरू करते इसे बनाना। यहाँ मैंने हरी मिर्ची ली है अढ़ाई सौ ग्राम। इसे अच्छे से धो लेंगे और इसे सूखे कपड़े के संग में इसे पोंछ लेंगे। अब इसे हम बड़ी सावधानी के संग में इस तरह से हम इसे चीर लेंगे या इस तरह से हम कट लगा लेंगे। हमें बिल्कुल भी आर पार नहीं करना है। इस तरह से हमें एक ही साइड से हम हल्के हाथों से इसे गैप बना लेंगे। सारी मिर्चियों के संग में हम इस तरह से हम गैप बना लेंगे और बहुत सावधानी से केयरफुल कीजिएगा। चाहे तो आप ग्लव्स पहन के भी इसे कर सकते हैं। अब हम एक प्लेट में कुछ मसाले ले लेंगे। यहाँ मैंने लिया है धनिया पाउडर, सौंफ पाउडर, राई पाउडर, Methi Powder. मेथी को भी हल्का सा भून के थोड़ा पीस लेंगे। अब इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा हल्दी पाउडर। यहाँ मैंने काला नमक लिया है, उसे भी ऐड कर देंगे। फिर हम लेंगे ड्राई अमचूर पाउडर। इसकी जगह आप नींबू भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ रेड चिली पाउडर लिया है मैंने वन टीस्पून। यहाँ अदरक का पाउडर लिया है, Ginger powder, उसे भी ऐड कर देंगे। और हम लेंगे थोड़ा गरम मसाला, इसे भी हम ऐड कर देंगे। अब यहाँ मैंने नमक लिया है, यहाँ स्वाद अनुसार आप नमक लें। इसमें मैंने वन टीस्पून डाला है, कम ज़्यादा आप कर सकते हैं अपने टेस्ट के अनुसार। एक चम्मच की सहायता से आप इस सब चीज़ों को मिला लें। सारे मसाले मिल जाने चाहिए। इसमें हमें कोई गुठली नहीं चाहिए, तो आप ध्यान देकर इसे मिक्स कर लें। एक बार सारे मसाले मिल जाए, इसमें हम डालेंगे सरसों का तेल। ये हमने कच्चा ही डाला है, इसे गर्म नहीं किया है। थोड़ा थोड़ा करके इसे हम मिला लेंगे। ये सारी मसाले बाइंडिंग में एक बार आ जाए, इस तरह से हमें डालना है। आप चाहे तो तेल कम ज़्यादा कर सकते हैं। स्टफिंग हमारी रेडी हो चुकी है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेप पर। अब हमने मिर्चियों को लेना है, इसे हल्का सा प्रेस करना है इस तरह से। इसे खोल के थोड़ा सा मसाला लेना है हमें, ज़्यादा स्टफिंग नहीं करनी, हल्की सी करनी है। और इसे स्टफ़ करके हम इस तरह से हम दबा देंगे, प्रेस कर देंगे और मिर्ची को भी बाहर से प्रेस कर देंगे, जिससे मसाला इसमें सेट हो जाए। इसी प्रकार से हम सारे मिर्चियों को भर लेंगे। मिर्चियों को बहुत ज़्यादा स्टफ़ नहीं करना है, इसे हल्का ही रखना है, नहीं तो बाद में ये निकल के बाहर आ जाएगा मसाला। इसी प्रकार से हम सारे मसाले भर लेंगे अपनी मिर्चियों में। ये रेडी है। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप पर। यहाँ मैं सरसों का तेल लिया है, इसे अच्छा हम हीट करेंगे, काफ़ी गर्म करेंगे।
इसमें हम डालेंगे एक तेज़पत्ता, बे लीफ। अब हम डालेंगे इसमें जीरा वन टीस्पून और इसे डाल के हम थोड़ा क्रैकल होने देंगे। अब इसमें डालेंगे हम हींग। हींग से बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी हमारे अचार में और बहुत ही अच्छा टेस्ट देगा। एक बार हींग एक बार पक जाए, इसमें हम डालेंगे सारी मिर्चियों को और इसे हम हाई फ्लेम पे पाँच से सात मिनट तक हम इसे मिलाते हुए तो अच्छे से पका लेंगे। इसे मिलाते रहना है, नहीं तो नीचे बिल्कुल चिपक जाएगी या जल जाएगी। तो इसे बिल्कुल हमें रेडी कर लेना है इसी तरह से। इसे आप कांच के बर्तन में आप स्टोर कर सकते हैं। ये काफ़ी दिन तक आप इंजॉय कर सकते हैं इसे। दो से तीन दिन आप बाहर रख सकते हैं और फ्रिज में आप चाहे पंद्रह से बीस दिन रख के इसे खाया जा सकता है। अच्छा लगे वीडियो तो लाइक और।